ये नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एग्जाम्पल नंबर फोर। ये एग्जाम्पल ये छः नंबर के अंदर पूछ सकता है। तो इसमें ये डायग्राम है, ये दिया हुआ है। तो इस डायग्राम के अंदर जो मैंने ए वगैरह ये ये तो माना है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो डायग्राम के अंदर सिर्फ ये दिया हुआ था कि ए बी को, ए एम को, एम बी को, इस ए सी को, इनको जो व्यास मानकर ये अर्धवृत्त खींचे गए हैं। उसके बाद एक अंतर्वर्तीय जो खींचा गया इसके अंदर जिसकी त्रिज्या क्या है, आर है। तो ये इनको पी क्यू पर स्पर्श करता है, इधर आर पे स्पर्श कर रहा है। तो आपको सिद्ध क्या करना है कि ये जो ए बी है इसका एक बट्टा छः है वो छोटे वाले जो अंतर्वर्त बना हुआ है पूरा इसकी त्रिज्या के बराबर है। तो इसमें देखिए आप कि ये जो चार पार्ट है, ये चारों पार्ट बराबर क्यों हैं, क्योंकि ये पूरा जो ए बी है, ये जो पूरा ए बी है ये बड़े वाले इस अर्धवृत्त का व्यास है, इस अर्धवृत्त का व्यास है। तो ये एम तक ये इसकी क्या हो गई है, दोनों ही त्रिज्या हो गई है। तो ये एम तक दोनों इसकी जो त्रिज्या है वो कौन सी है, ए एम और एम बी, ये दोनों बराबर है। तो ये आप लिख सकते हो कि ए एम के बराबर एम बी बराबर है। अब इस ए एम जो इसको व्यास मानकर, इसको व्यास मानकर ये अर्धवृत्त बनाया गया है, इसको व्यास मानकर ये अर्धवृत्त बनाया गया है। तो ये दोनों इनके व्यास है। तो ए सी के बराबर सी एम भी होगा और इधर एम डी के बराबर डी एम भी होगा। तो ये पूरे जो वृत्त है उसके ये पार्ट थे, तो इस कारण ए सी, सी एम, जो एम डी और डी एम ये चारों पार्ट क्या है, बराबर है। और जो ये अंतर्वृत्त बना हुआ है इसकी त्रिज्या कितनी दी गई है, आर दी गई है। तो इस पूरी जो ए बी को है इसको मैंने ये चार पार्ट इक्वल है तो इसको चार ए मान लिया, ये चार ए है तो ये और ये दोनों कितने हो जाएंगे, दो ए हो जाएंगे। उसके बाद ये पूरा जो ए एम है ये इस छोटे वाले अर्धवृत्त का व्यास है, तो ये यहाँ तक त्रिज्या है इसकी, तो ये कितनी हो जाएगी, ये ए और ये भी कितनी हो जाएगी, ए। इधर ये भी एम डी भी ए और डी बी भी कितनी हो जाएगी, स्मॉल ए, तो ये चारों ए हो जाएंगे। अब देखिए ये जो सी पी है ये भी इसका क्या बन रहा है, त्रिज्या बन रही है, तो ये भी ए हो जाएगी। अब ये जो समकोण त्रिभुज बनेगा यहाँ पे, इस समकोण त्रिभुज के अंदर अपने को पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं, क्योंकि ये तो व्यास है इसका और ये इस पे जो ये अर्धवृत्त है इसका व्यास है, लेकिन ये जो ये वृत्त ऐसे घूम के पूरा आता है तो ये इसकी स्पर्श रेखा बन रही है यहाँ पे, तो ये इसकी त्रिज्या है। तो यहाँ पे कोण कितने का बना हुआ है, ये ये कोण है वो नब्बे डिग्री का होगा। तो जो समकोण त्रिभुज बनेगा ये सी एम ओ, इसमें अपने पाइथागोरस प्रमेय लगा करके इसका रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये आपने उपपत्ति में लिख दिया है कि ए बी कितना मान लिया है, चार ए। उसके बाद ये A M, M B, M R ये कितने हो जाएंगे, ये ए एम ये यहाँ तक, एम से बी तक और ये एम से ऊपर जो आर तक है, ये आर तक, ये जो ये तीनों ही कितने हो जाएंगे, ये तीनों ही हो जाएंगे दो ए, क्योंकि ये जो पूरा अर्धवृत्त है बाहर वाला इसकी क्या है, ये इनकी त्रिज्याएं हैं। तो ये कितनी हो गई है, दो ए हो गई है।
अब ए सी सी एम, ये जो A C C M, M D, D B और ये जो डी क्यू है ये, और इधर ये सी पी, ये कितने हो जाएंगे, दो ए बटा दो कितने हो गए हैं, ए हो गए हैं। अब समकोण त्रिभुज जो कौन सा है, सी एम ओ, इसके अंदर देखिए आप कि ये जो भुजा है ये सी एम तो कितनी हो गई है, ए हो गई है। ये पूरी जो लाइन है ये कितनी थी, दो ए थी, तो ये इसकी त्रिज्या है, ये आर कम हो गई है, तो ये कितनी बच गई है, जो नीचे वाली लाइन है, ये जो नीचे वाली जो लाइन है ओ एम, वो कितनी बच गई है, पूरी ये कितनी थी, ये पूरी थी दो ए, इसमें से ये आर कम हो गई है, तो ये कितनी बच गई है, दो ए माइनस are. और ये जो सी ओ है, ये सी ओ इसके अंदर कौन कौन सी भुजाओं का योग आता है, ये C P plus P O का जोड़ आता है। तो सी पी तो कितना है, ये स्मॉल ए है, और ये कितना है, आर है, तो ये कितनी हो गई है, ए प्लस आर हो गई है, तो इनका जोड़ हो गया ए प्लस आर. अब समकोण त्रिभुज के अंदर जब आप बोधायन प्रमेय लगाओगे तो क्या होगा कि ओ सी का स्क्वायर ये कर्ण हो गया बराबर C M square plus M O square हो गया। अब ओ सी कितना है, ए प्लस are का स्क्वायर बराबर A square plus M O कितना है, दो ए माइनस are का स्क्वायर। अब यहाँ पे आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटीज लगाओगे तो इसका तो क्या हो गया, A square plus R square plus दो ए आर, आगे प्लस का ए स्क्वायर था ही, दो ए माइनस are का स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे क्या होगा कि दो ए का स्क्वायर होगा प्लस are का स्क्वायर होगा, और प्लस करके ये जो आगे है ये आप प्लस करने के बाद ये जो माइनस का ये दो ए और आर होगा तो ये क्या हो जाएगा, इसके गुणा में दो होगा। अब उसके बाद में यहाँ पे आप इसको ओपन करोगे तो ये दो ए माइनस are का जो स्क्वायर है ये क्या होगा कि ये दो ए का स्क्वायर होगा प्लस are का स्क्वायर होगा और माइनस दो इंटू में दो ए इंटू में आर होगा। तो इस फॉर्मूले से अपन ओपन करेंगे तो ये चार A square plus R square minus दो इंटू दो करोगे तो ये चार ए आर हो गया है। अब यहाँ पे जो कैंसिल होने वाले पार्ट हैं उन कैंसिल होने वाले पार्ट में ए स्क्वायर है वो ए स्क्वायर से हो गया, आर स्क्वायर है वो आर स्क्वायर से हो गया। अब जो बाकी रिमेनिंग पार्ट बच गए हैं उनको अपन लिख देते हैं। तो कौन कौन सा बच गया है, ये दो ए आर और इधर क्या है चार ए आर और चार ए स्क्वायर बचा हुआ है, तो इनको लिख दिया गया है दो ए आर बराबर चार ए स्क्वायर माइनस चार ए आर। अब ये जो चार ए आर है इसका पक्षांतरण आप कर दोगे लेफ्ट साइड में तो दो ए आर में ये चार ए आर जुड़ जाएगा और बराबर कितना है ये चार ए स्क्वायर, तो ये कितना हो गया छः ए आर बराबर क्या है चार ए स्क्वायर। अब जो एक ए से है वो आप इधर ए स्क्वायर की जो एक पावर काट सकते हो तो छः आर बराबर कितना हो गया चार ए, अब आर का मान निकालना है तो छः इधर गुणा में है तो ये इसके बटा में आ जाएगा, चार ए बटा में छः हो गया। अब चार ए क्या था, ए बी था, तो चार ए की जगह लिख दिया ए बी और ये क्या है बटा में छः है, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो एक बटा छः इंटू ए बी। तो ये यहाँ पे आपको सिद्ध करना था आर बराबर एक बटा छः इंटू ए बी। तो ये अच्छा एग्जाम्पल है, उदाहरण नंबर जो फोर है, आप इसको बोर्ड एग्जाम में ध्यान से कीजिएगा, छः नंबर में पूछ सकता है। तो आप वीकेसी जो maths सॉल्यूशन ये चैनल है इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, जो भी वीडियो है उन पर आप कमेंट ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और आप आगे भी इसको शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब हो। और बेल आइकन है जो इसके पास में उसको आप प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड करते ही उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिले और आप तुरंत वीडियो देख करके और बोर्ड एग्ज़ाम के अंदर अच्छे नंबर प्राप्त कर सको। तो आपका दिन शुभ हो और आप अच्छी तैयारी कीजिए और आप बोर्ड एग्ज़ाम के अंदर अच्छे मार्क्स लेकर आइए, ये हमारी दुआ है।